केवल एक बीमारी की वजह से एक मिडिल क्लास फैमिली एक झटके में पुअर फैमिली बन जाती है। लेकिन डॉक्टर्स हमें कभी ये generic medicine पर्ची पर लिखकर ही नहीं बताते हैं और न ही मेडिकल स्टोर वाले बताते हैं। केमिस्ट केवल वही दवाई आपको बेचेगा जिस पर उसका मार्जिन ज्यादा होता है। कि अगर आप generic medicine का नाम भी लोगे तो आपसे कहा जाएगा कि भैया ये तो कोई काम ही नहीं करती, ये तो बिल्कुल लेस इफेक्टिव होती है। तो ये चौंकाने वाली बात है कि जहां दुनिया भारत की जेनरिक दवाइयों को काम में ले रही है, वहीं देश के अंदर ये फार्मा लॉबीज जेनरिक दवाइयों को बिकने नहीं दे रही है, क्योंकि इनकी पहुंच पूरे सिस्टम के अंदर तक घुसी हुई है। अब जागरूकता नहीं होने की वजह से एक गरीब आदमी केमिस्ट से महंगी दवाइयां खरीदने को मजबूर हो जाता है। जय हिंद दोस्तों। देखिए, हमारे देश की ज़्यादातर आबादी आप जानते हैं कि वो बिलो मिडिल क्लास से बिलोंग करती है और अगर घर में किसी मेंबर के कोई बीमारी पीछे लग जाती है तो उस घर की आर्थिक कंडीशन बिगड़ जाती है। केवल एक बीमारी की वजह से एक मिडिल क्लास फैमिली एक झटके में पुअर फैमिली बन जाती है। सरकार ने लोकसभा में अपनी एक रिपोर्ट में बताया था कि बीमारी के इलाज में दवाओं पर होने वाले खर्चे की वजह से देश में हर साल 3 करोड़ 8 लाख से ज्यादा लोग पॉवर्टी लाइन से नीचे चले जाते हैं। देखिए, महंगे से महंगे डॉक्टर की फीस के पैसे और ऑपरेशन वगैरह में जितना पैसा खर्च होता है उससे कहीं ज्यादा पैसा महंगी दवाइयां लाने में खर्च हो जाता है। लेकिन अगर ये महंगी दवाइयां सस्ते में मिल जाएं तो देश के कई परिवारों को गरीबी में जाने से रोका जा सकता है। तो इन महंगी दवाइयों पर होने वाले खर्चे को बचाने के लिए एक दूसरा तरीका है कि इनकी जगह पर generic medicine का इस्तेमाल किया जाए। ये generic medicine branded medicine की तुलना में 80 से 90% तक सस्ती होती है। लेकिन जेनरिक दवाइयों पर इनकी क्वालिटी को लेकर हमेशा सवाल खड़े किए जाते हैं। लोगों के बीच में कई धारणाएं प्रचलित है कि generic medicine को बनाने में हल्की क्वालिटी के कंपोनेंट्स को यूज किया जाता है, या फिर जिन ब्रांडेड दवाइयों की एक्सपायरी डेट पूरी हो जाती है बाद में उन्हीं दवाइयों को जेनरिक दवाइयों में कन्वर्ट कर दिया जाता है। कुछ लोगों का मानना है कि भाई generic medicine ब्रांडेड दवाइयों की वजह से असर नहीं कर पाती है, इनसे आराम नहीं आता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सच में जेनरिक दवाइयों की क्वालिटी कमजोर होती है और ये ब्रांडेड से सस्ती क्यों होती है। देखिए, जब भी कोई फार्मा कंपनी किसी बीमारी के इलाज के लिए पहली बार कोई दवा बनाती है तो उसमें बहुत सारा खर्चा आता है। दवा को तैयार करने में रिसर्च, डेवलपमेंट, क्लिनिकल ट्रायल्स जैसे कई फेज से गुजारना पड़ता है और तब जाकर के वो दवा बनती है। और इस पूरी प्रोसेस में 15 से 20 साल तक लग जाते हैं। और जब उसे मार्केट में लॉन्च किया जाता है तब उसके मार्केटिंग में भी खर्चा करना पड़ता है। और जनरली माना जाता है कि इस काम में कंपनी का 5 से 6 हजार करोड़ रुपए तक का खर्चा हो जाता है। हालांकि रिसर्च के हिसाब से ये ऊपर नीचे होता रहता है। तो अब फार्मा कंपनी इस पूरे खर्चे को निकालने के लिए उस दवाई को और उसके फॉर्मूले को पेटेंट करवा लेती है और ये पेटेंट उसे आसानी से 15 से 20 साल तक के लिए मिलता है ताकि वो अपने पूरे खर्चे को रिकवर कर सके। अब पेटेंट कराने का मतलब हुआ कि पेटेंट उसे कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति या कोई संस्था किसी चीज़ को रिसर्च करती है या उसको बनाती है तो केवल उस पर उसी का अधिकार होता है। और ऐसे ही ये मेडिकल के सेक्टर में होता है, यानी दुनिया में उसके अलावा कोई और फार्मा कंपनी उस दवाई को नहीं बना सकती जो दवाई उस कंपनी ने बनाई है। और जब तक उसके पास वो पेटेंट रहेगा तब तक केवल वही उस दवाई को बना करके बेचेगी और दवाई के रेट वगैरह भी वही कंपनी डिसाइड करती है। अब जब कंपनी अपनी मनमर्जी के हिसाब से उसकी रेट डिसाइड करेगी तो जाहिर सी बात है कि वो महंगी ही होगी। तो इस प्रकार की दवाइयों को ब्रांडेड दवाइयों के नाम से जाना जाता है। लेकिन दोस्तों जैसे ही 15 से 20 साल बाद उस दवाई का पेटेंट पूरा हो जाता है तो वो दवाई पेटेंट फ्री हो जाती है। इससे बाकी फार्मा कंपनियों को भी यह अधिकार मिल जाता है कि वो भी अपने यहाँ पर वो दवाई बना सकती है। अब कई बार क्या होता है कि उस medicine के फॉर्मुलेशन पर पेटेंट होता है लेकिन उसके जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है उसके ऊपर पेटेंट नहीं होता, तो उन कंपोनेंट्स का इस्तेमाल करके वही सेम दवाई बिना ब्रांड के बनाई जाती है और इस प्रकार बनने वाली medicine को generic medicine कहा जाता है। अब इसका कोई ब्रांड नहीं होता, सिर्फ सबका एक जैसा सॉल्ट होता है और किसी एक दवाई को कितनी ही फार्मा कंपनी बना सकती है। अब ब्रांडेड दवाइयों में आप देखते होंगे कि एक ही दवाई के कई सारे नाम होते हैं, लेकिन जेनरिक में आपको ऐसा नहीं मिलेगा। उसमें जो सॉल्ट यूज किया जाता है वही उस दवा का जेनरिक नेम होता है। यही कारण है कि आप दुनिया में किसी भी generic medicine को उठा के देख लो, पूरी दुनिया में आपको उसका एक ही नाम देखने को मिलेगा। अब ये सस्ती इसलिए मिल पाती है क्योंकि मास स्केल पर इसका प्रोडक्शन हो रहा है। इसके लिए न तो कोई रिसर्च करनी पड़ रही है, न कोई ट्रायल करने पड़ रहे हैं, सीधा फैक्ट्री में केवल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। और जैसे कि अगर हम नॉर्मली बुखार की medicine की बात करें तो उसका जेनरिक नेम है पैरासीटामोल और प्रति टेबलेट उसकी रेट आपको 10 पैसे पड़ती है। लेकिन अगर इसी पैरासीटामोल सॉल्ट को कोई कंपनी अपने ब्रांड के नाम से बेचे, जैसे कि डोलो, कैलपोल, तो उसके रेट में डिफरेंस हो सकता है। हालांकि अब जेनरिक में भी कई ब्रांड कंपनी बन चुकी है, लेकिन उनकी भी रेट ब्रांडेड दवाइयों की तुलना में तो कम ही पड़ती है। अब देखो ब्रांडेड दवाइयों की कीमत है जहां फार्मा कंपनी अपने हिसाब से सेट करती है, वहीं जेनरिक दवाइयों की कीमत कुछ हद तक सरकार रेगुलेट करती है। तो देखो आपको ये अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए कि जो generic medicine है वो भी सेम उसी सॉल्ट और उसी कंपोनेंट से बन रही है जो ब्रांडेड दवाइयों में होता है। अब क्वालिटी के मामले में जेनरिक दवाइयां किसी भी प्रकार से ब्रांडेड दवाइयों से कम नहीं होती है और ये उतनी ही इफेक्टिव है जितने की ब्रांडेड दवाइयां। यहां तक कि उनकी डोज, उनके साइड इफेक्ट, उनमें मौजूद एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, तो ये सभी चीजें ब्रांडेड दवाइयों की एकदम समान ही होती हैं। अगर आपको इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस मिलेगा तो वो केवल पैकेजिंग का होगा, क्योंकि जो बड़ी फार्मास कंपनी होती हैं वो अपनी दवाई की पैकेजिंग, थोड़ी बहुत ब्रांडिंग और मार्केटिंग अच्छे से कर देती है। वहीं generic medicine आपको सिंपल पैकिंग में मिलती है। बाजार में उतारने से पहले इन्हें भी स्टैंडर्ड क्वालिटी पैरामीटर से होकर गुजरना पड़ता है और अगर फिर भी आपको उनकी क्वालिटी पर भरोसा नहीं हो रहा है तो आप एक बार इनको भी सुन लीजिए।
कि ये दवाएं दुनिया भर के बाजार में उपलब्ध किसी भी दवा से जरा भी कमजोर नहीं है। हर क्वालिटी के तराजू पर ये बिल्कुल खरी उतरती है। ये दवाएं बेहतरीन लैब से सर्टिफाइड होती है। कानूनन अब व्यवस्था करने वाले हैं। डॉक्टर पर्ची लिखेंगे तो उसमें लिखेंगे कि जेनरिक दवा खरीदने के लिए उसके लिए काफी है और दवा खरीदने की जरूरत नहीं।
और मेरी दवाइयाँ जो है 5000 की आती थी और अब मेरी दवाएँ 1500 की आती हैं।
जेनरिक दवाएं कैसे आपका लाभ किया? 5000 रुपया का खर्च होता था, 3500 रुपया आपका बच रहा है। कुछ लोगों को ये भी लगता है कि आखिर इतनी सस्ती दवा कैसे हो सकती है, जरूर दवाई में ही कुछ गड़बड़ होगी, कहीं रंगीन गोलियां बना करके कोई नहीं दे रहा है, ऐसे भ्रम फैलाए जाते हैं। लेकिन दीपा जी, आपको देख करके पूरे देशवासियों को विश्वास होगा कि आपने जेनरिक दवाओं की ताकत क्या है, आज आपने सबूत के साथ उसको पेश कर दिया। ये दवाएं भारत में ही बनती हैं, मेक इन इंडिया है, सस्ती भी है और भारत की बनी जेनरिक दवाओं की पूरी दुनिया में आजकल मांग है, डिमांड है।
दोस्तों, अगर generic medicine ब्रांडेड दवाइयों की तुलना में लेस इफेक्टिव होती, कोई काम नहीं करती, तो इंडियन गवर्नमेंट यूं खुलेआम देश के करोड़ों लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ नहीं करती। जगह जगह पर यूं जन औषधि सेंटर खोलकर ये दवाइयां खुले तौर पर नहीं बेचती। हाँ, ये लेस इफेक्टिव तब हो सकती है जब इसको बनाने में तमाम प्रक्रियाओं का पालन सही से न किया जाए, 100% कंपोनेंट का यूज नहीं किया जाए। लेकिन फिर ये बात तो ब्रांडेड दवाइयों पर भी लागू होती है। देखो, दवाई चाहे ब्रांडेड हो या जेनरिक, अगर उसको बनाने में ही क्वालिटी स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं किया जा रहा है तो फिर दोनों ही लेस इफेक्टिव होंगी। जिन क्वालिटी पैरामीटर्स पर ब्रांडेड दवाइयों को अप्रूव किया जाता है, ऐसे ही generic medicine को अप्रूव करने के बाद ही उसे मार्केट में उतारा जाता है। शायद आप में से अधिकतर लोगों को यह मालूम ही नहीं होगा कि जो बड़ी बड़ी ब्रांडेड कंपनीज हैं वो ब्रांडेड दवाइयों के साथ साथ कम कीमत वाली जेनरिक दवाइयां भी बनाती है। लेकिन डॉक्टर्स हमें कभी ये generic medicine पर्ची पर लिखकर ही नहीं बताते हैं और न ही मेडिकल स्टोर वाले बताते हैं, क्योंकि जेनरिक दवाइयों पर उनका मार्जिन कम होता है। केमिस्ट केवल वही दवाई आपको बेचेगा जिस पर उसका मार्जिन ज्यादा होता है। अब जागरूकता नहीं होने की वजह से एक गरीब आदमी केमिस्ट से महंगी दवाइयां खरीदने को मजबूर हो जाता है। अब ज्यादातर बड़ी सिटीज में जेनरिक मेडिकल स्टोर होते हैं जहां पर केवल generic medicine ही मिलती है, लेकिन ब्रांडेड दवाइयों के जैसे उनकी मार्केटिंग नहीं होने की वजह से लोगों को इस बारे में अवेयरनेस नहीं है। इसकी मेन वजह यह है कि इन बड़ी बड़ी फार्मा कंपनियों ने आज मार्केट में इस तरह से अपनी मोनोपोली बना करके रखी है कि आप मेडिकल स्टोर से कोई generic medicine अगर मांग भी लोगे तो आपसे कहा जाएगा कि भैया generic medicine तो अवेलेबल नहीं है। और इतना ही नहीं, इन फार्मास कंपनी ने मार्केट में लोगों की ऐसी धारणा बना दी है कि अगर आप generic medicine का नाम भी लोगे तो आपसे कहा जाएगा कि भैया ये तो कोई काम ही नहीं करती, ये तो बिल्कुल लेस इफेक्टिव होती है। लेकिन फिर भी अगर आपने ये ठान लिया कि मुझे तो generic medicine ही खरीदनी है तो भी आपके लिए काफी मुश्किल है, क्योंकि इनकी पहुंच पूरे सिस्टम के अंदर तक घुसी हुई है। जिस डॉक्टर से आप ये दवाई लिखवा करके ला रहे हैं वो भी उसी ब्रांड का नाम लिख रहे हैं जिससे उनकी डील हो चुकी है, और उस ब्रांड की medicine भी उसी मेडिकल स्टोर पर मिलेगी जो उनके आसपास में ही है। हालांकि देखो, हर डॉक्टर ऐसा नहीं है, हम केवल उन डॉक्टर्स की बात कर रहे हैं जो पैसे के लालच में अंधे हो चुके हैं। फार्मा कंपनीज इन हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स को अपनी दवाई लिखने के लिए महंगे महंगे गिफ्ट दिया करती है। कभी विदेश में मीटिंग के नाम पर, कभी कॉन्फ्रेंस के नाम पर इनको फॉरेन टूर का फैमिली पैकेज ऑफर किया जाता है। कभी अलग से बोनस देना, कभी उनके बच्चों के लिए एजुकेशन का ऑफर देना, महंगे होटलों में ठहराना। तो फार्मा कंपनीज और डॉक्टर्स के बीच ऐसे डील होना आम बातें हैं। अब यहां तक पहुंचने के बाद, यानी कि डॉक्टर्स को तैयार करने के बाद, ये फार्मा कंपनीज मेडिकल स्टोर्स और होलसेलर वालों के पास भी पहुंच जाते हैं, जहां पर वो अपने ही ब्रांड की दवाइयां देने के लिए उनको अच्छा खासा मार्जिन देते हैं। तो मेडिकल स्टोर वाला भी आपको generic medicine के बजाय उस ब्रांडेड कंपनी की दवाई ही पकड़ाएगा। अब देखो, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि भारत दुनिया में जेनरिक दवाइयों का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। दुनिया भर की डिमांड में 20% दवाइयां अकेला भारत सप्लाई कर रहा है। दुनिया के लगभग 200 देशों में भारत में बनी हुई generic medicine सप्लाई की जाती है और दुनिया की 20 बड़ी generic medicine कंपनियों में से 8 कंपनियां भारत में हैं। वहीं अमेरिका की टोटल medicine में से 40% और ब्रिटेन में 25% दवाइयां भारत से सप्लाई हो रही हैं। तो ये चौंकाने वाली बात है कि जहां दुनिया भारत की जेनरिक दवाइयों को काम में ले रही है, वहीं देश के अंदर ये फार्मा लॉबीज जेनरिक दवाइयों को बिकने नहीं दे रही है। अब आपका नॉर्मल सवाल होगा कि भाई सरकार ऐसे कोई नियम कायदे क्यों नहीं बना देती कि generic medicine को ज्यादा प्रमोट किया जाए, मेडिकल स्टोर्स और डॉक्टरों के लिए कोई गाइडलाइंस क्यों नहीं बन जाती कि वो अपनी पर्ची में generic medicine ही लिखें। तो देखो, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट इसके लिए कोई कोशिश नहीं कर रही हो। गवर्नमेंट खुद ये चाहती है कि भाई कैसे भी करके इन फार्मा कंपनियों की लॉबीज को खत्म किया जाए। 2017 में अपने बजट भाषण में सरकार ने कहा था कि हम जेनरिक दवाओं को प्रमोट करने के लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाएंगे, लेकिन ये ड्राफ्ट अभी तक भी केवल कागजों में बना हुआ है। ऐसे ही अगस्त 2023 में नेशनल मेडिकल कमीशन ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था, जिसमें कहा गया था कि भाई अब से डॉक्टर्स को दवा की पर्ची में generic medicine का ही नाम लिखना होगा। लेकिन महज 10 दिन के अंदर ही नेशनल मेडिकल कमीशन को अपना यह डिसीजन वापस लेना पड़ा। तो इस बात से आप समझ चुके हैं कि फार्मा कंपनीज सिस्टम के कितने अंदर तक घुस चुकी हैं। हालांकि एक अच्छा प्रयास सरकार जन औषधि केंद्र को बढ़ावा देने में कर रही है। गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जा रहे प्रधानमंत्री जन औषधि सेंटर्स पर केवल generic medicine ही मिलती है और इनके रेट भी केवल सरकार के द्वारा ही डिसाइड की हुई होती है, यानी जो एक्चुअल generic medicine के रेट है उसी रेट पर आपको दवाई मिल जाती है। देखिए, आज के जमाने में इंटरनेट पर हर प्रकार की जानकारी आपको आसानी से मिल सकती है। अगर आप ब्रांडेड और जेनरिक दवाओं की प्राइस में कंपेरिजन करके चेक करना चाहें तो आज के समय मार्केट में कई ऐसे ऐप्स हैं जो ये बताते हैं कि भाई कौन सी दवाई की generic medicine कहां और कैसे मिलेगी। बाकी आप खुद जागरूक बनिए और समझदार बनिए। खैर, आपको ये वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वहीं ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए बनाई हुई है जो आप यहाँ पर जाकर के देख सकते हैं। आगे भी आपके लिए ऐसी और इंटरेस्टिंग वाली वीडियोज बनाते रहें तो इसके लिए जरूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।